लगातार खांसी या कभी-कभी बुखार की समस्या का सबसे बड़ा कारण influenza-a के सब टाइप H three N two की वजह से हो रही है। देश में ये समस्या पिछले दो तीन महीनों से बनी हुई है। Indian Council of Medical Research के एक्सपर्ट ने इसके लिए influenza-a के सब टाइप H three N two को जिम्मेदार ठहराया। आपको बता दें कि Indian Medical Association ने एक एडवाइजरी जारी कर लोगों को azithromycin और amoxiclav जैसे Antibiotics लेने से बचने का रिक्वेस्ट किया। I M A के national president doctor Sharad Kumar Agarwal ने एडवाइजरी में कहा कि जब एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं होती है तो इन्हें लेने से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होता है। वहीं डॉक्टरों ने कहा कि जब भी एंटीबायोटिक मेडिसिन की ज़रूरत होगी तो वे रेजिस्टेंस के कारण काम नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि हाल ही में खांसी, उल्टी, गले में खराश, बुखार, शरीर में दर्द और डायरिया के लक्षण वाले पेशेंट की संख्या अचानक इंक्रीज हुई है। इन्फेक्शन आमतौर पर लगभग पाँच से सात दिनों तक रहता है। बुखार तीन दिनों में चला जाता है। खांसी तीन सप्ताह तक बनी रह सकती है। एन सी डी सी से मिली जानकारी के अनुसार ये ज्यादातर मामले H three N two virus के हैं। एसोसिएशन का कहना है कि इन्फ्लुएंजा और दूसरे कई वायरस के कारण अक्टूबर से फरवरी के दौरान मौसम सर्दी या खांसी होना आम बात है। कई एंटीबायोटिक मेडिसिन का कुछ शर्तों के लिए मिसयूज किया जा रहा है और पेशेंट के बीच रेजिस्टेंस डेवलप कर रहे हैं। जैसे डायरिया के सत्तर परसेंट मामले वायरल के हैं, जिसके लिए एंटीबायोटिक मेडिसिन की जरूरत नहीं है, लेकिन डॉक्टरों की ओर से Antibiotics लेने की सलाह दी जा रही है। एसोसिएशन ने डॉक्टरों से केवल सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट लिखने को कहा है, जबकि एंटीबायोटिक से बचने की सलाह दी है।